Mangala Vidya Mandir के सभी छात्रों को आपकी हिंदी की शिक्षिका लोना का नमस्कार। बच्चों, आज हम पढ़ने जा रहे हैं आपकी पाठ्य पुस्तक की जो ग्यारहवीं पाठ है, वो है ओ की मात्रा। आपको पता है, हम हर एक वीडियो में एक एक स्वरों की मात्राओं के पहचान करवा रहे हैं और वो मात्राओं से शुरू होने वाले कुछ शब्दों का जान पहचान भी हम कर रहे हैं। तो आज हम पढ़ने जा रहे हैं ओ की मात्रा। देखिए ओ की मात्रा किस तरह से लिखते हैं करके बोल के। तो आपको यहाँ पर चित्रों में क्या नजर आ रहा है बच्चों? यहाँ पर कुछ चिड़ियों का चित्र है, एक जोकर का चित्र है, खरगोश का चित्र है, है ना? तो इन सब में एक कॉमन सा चीज क्या है, वो है ओ की मात्रा। देखिए यहाँ पर उन्होंने जो गुलाबी रंग में दिए हैं वो है ओ की मात्रा दिए हैं, है ना बच्चों? जैसे कि मोर, पिकॉक, हिंदी में हम क्या कहते हैं उसे? मोर कहते हैं। मोर कैसे लिखते हैं? म, ओ की मात्रा और र, तो क्या बन जाएगा वो? मोर बन जाएगा। बाद में है पैरोट। पैरोट हिंदी में क्या कहते हैं? तोता। क्या कहते हैं? तोता कहते हैं। तो त, त पर ओ की मात्रा, तो क्या बन गया वो? तो। उसके बाद में कौन सा अक्षर है? त, आ की मात्रा, तो था, तो था, तोता मीन्स पैरोट। आप अपने text book page number 52 open कीजिए, सब लोग अपना पेज नंबर 52 ओपन कीजिए टेक्स्ट बुक में। तो बच्चों इन्हीं सब चीज़ों को अभी हम थोड़ा सा वीडियो के सहायता से पढ़ लेते हैं। हमेशा हम वीडियो के सहायता से पढ़ेंगे ताकि आपको पढ़ने में और देखने में थोड़ा इंटरेस्ट बढ़ेगा करके बोल के। जैसे मैं पढ़ते पढ़ते जाऊंगी आपको भी मेरे साथ में बोलना ज़रूरी है, ठीक है? जोर जोर से बोलने से क्या होगा, उच्चारण भी सही होगा, आप याद भी बहुत अच्छे से रहेगा। पाठ ग्यारह, ओ की मात्रा। मोर, मोर मीन्स पीकॉक। तोता, तोता मीन्स पैरोट। जोकर, क्लाउन। खरगोश, रैबिट। सुनो और समझो। जोर मीन्स प्रेशर। मोर, पीकॉक। शोर, नॉइस। घोड़ा, हॉर्स। बोली, डायलेक्ट। फूल गोभी, कॉलीफ्लावर।
कोयल, कुक्कू, कोमल, सॉफ्ट, लोमड़ी, वैक्सीन, टोकरी, बास्केट। देखते हैं ना बच्चों, यहाँ पर आपको ओ की मात्रा से शुरू होने वाले या ओ की मात्रा का उपयोग करने वाले कुछ शब्दों का पहचान करवा दिए हैं। तो आगे हम देखते हैं आपकी पेज नंबर, नेक्स्ट पेज, जो text book page number fifty three, वो है नाचो गाओ होली है। देखिए ये पूरा का पूरा एक छोटी सी एक कविता है, बहुत सुंदर कविता है। इस कविता में आप एक कॉमन सा चीज देख सकते हैं, क्योंकि कविता में ज्यादा से ज्यादा ओ की मात्रा की प्रयोग किए हैं, ताकि आप पढ़ेंगे, अच्छे से पढ़ेंगे और बिना गलती के पढ़ेंगे बोल के उन्होंने क्या किया है, ओ की मात्रा के प्रयोग दिए हैं। जैसे कि मैं मैं पढ़ती जाऊंगी, आप भी मेरे साथ साथ में उसको पढ़ेंगे, ठीक है। फर्स्ट लाइन में पढ़ेंगे, होली का दिन था, होली का दिन था। एक बार मैं इस पूरा पोएम को एक बार पढ़ूंगी, उसके बाद में मैं आपको एक्सप्लेन करती जाऊंगी, ठीक है। होली का दिन था, सभी जानवर चुपचाप बैठे थे। तोता और कोयल पेड़ पर बैठे थे। तोते ने खरगोश पर पानी डाल दिया, कोयल ने उसके ऊपर गुलाल डाल दिया। खरगोश पीला हो गया। लोमड़ी बोली, होली है भाई होली है, नाचो गाओ होली है। तो बच्चों आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया तो आया होगा किस चीज का कविता है यहाँ है करके बोल के, है ना। हाँ, एक होली के ऊपर की एक कविता है, जैसे कि नाचो गाओ होली है। आप ज्यादा से देख सकते हैं मार्च के महीने में होली का त्योहार आता है। उस त्योहार में आप लोग सब क्या करते हो, एक दूसरे को रंग लगाते हो, है ना। खूब सारे रंग लगाते हो। कभी क्या करते, पानी से पिचकारी बना के उसके एक दूसरे के ऊपर लगाते हो, फेंकते हो, है ना। और रंगों से आप खूब मस्ती करते हो, एक दूसरे को रंग लगाते हो और खूब मस्ती करते हो। होली एक रंगों का त्योहार है। तो अभी हम देखते हैं होली का दिन था। कौन सा दिन था बच्चों? होली का दिन था। सभी जानवर चुपचाप बैठे थे। देखिए एक काल्पनिक कविता है, जैसे कि आप इमेजिन कर सकते हैं। अभी होली के दिन पर क्या होगा, आप देखते हो कि आसपास में सब लोग होली से, होली के रंग से खेलते हैं, पर यहाँ पर दिए गए कि एक जंगल था, जंगल में सब जानवर होली कैसे मनाते हैं या होली किस तरह से खेल रहे थे करके दिए हैं, जैसे कि जानवर और पक्षियां सब मिलकर होली खेल रहे हैं। सभी जानवर चुपचाप बैठे थे। सभी जानवर कैसे बैठे थे? चुपचाप बैठे थे। तोता और कोयल पेड़ पर बैठे थे। कौन कौन? तोता और कोयल पेड़ पर बैठे थे। दोनों पक्षी है ना, चिड़िया है तो पेड़ पे रहते हैं। तोते ने खरगोश पर पानी डाल दिया। तोते ने क्या कर दिया? बहुत सारा मस्ती था उसको, उसने क्या किया? खरगोश, खरगोश मीन्स रैबिट, रैबिट के ऊपर तोते ने क्या कर दिया? पानी, पानी मतलब वाटर, पानी डाल दिया। कोयल ने उसके ऊपर गुलाल डाल दिया। कोयल, कुकू बर्ड, कुकू बर्ड ने क्या कर दिया? कुकू बर्ड ने गुलाल मतलब ड्राई कलर्स जो आती है उस रंग को खरगोश के ऊपर किसने डाल दिया? कोयल ने डाल दिया। गुलाल का मतलब है ड्राई कलर्स जो आती है उसको हम गुलाल कहते हैं, या होली पे जो आप इस्तेमाल करने वाले जो रंग होगा वो जो ड्राई पाउडर्स होते हैं उसको हम कहते हैं। खरगोश पीला हो गया। वो कौन सा रंग डालता है? पीला। पीला मीन्स येलो कलर डाल देते। येलो कलर ड्राई पाउडर उसने क्या कर दिया? खरगोश के ऊपर डाल दिया। तो येलो क्या हो गया? खरगोश सफेद रंग का था, वाइट रंग का था। जैसे ही पानी के साथ में पीला कलर, पीला जो होली का जो कलर था वो गिरते ही खरगोश का रंग बदल गया, सफेद रंग से वो पीला हो गया, येलो कलर में बन गया। लोमड़ी बोली, होली है भाई होली है। लोमड़ी, लोमड़ी ने क्या कहा? लोमड़ी ने कहा, एक हम फॉक्स भी करके कहते हैं लोमड़ी को, उसने क्या कहा? उसने कहा कि होली है भाई होली है, बुरा ना मानो होली है। आप भी वही करते हो ना, एक दूसरे को रंग लगाते हो जबरदस्ती, किसी को लगाने के बाद में क्या बोलते हो? बुरा ना मानो होली है। होली तो रंगों का त्योहार है, एक दूसरे को रंग लगा के आपसी प्यार को जिताते हैं। तो अभी आपने देख लिया बच्चों, यहाँ पे होली के बारे में एक सुंदर कविता थी, इस कविता को भी आपने पढ़ लिए है। तो अभी हम चलते हैं इसकी वीडियो की तरफ, एक बार हम वीडियो भी सुन लेंगे।
नाचो गाओ होली है। होली का दिन था। सभी जानवर चुपचाप बैठे थे। तोता और कोयल पेड़ पर बैठे थे। तोते ने खरगोश पर पानी डाल दिया। कोयल ने उसके ऊपर गुलाल डाल दिया। खरगोश पीला हो गया। लोमड़ी बोली, होली है भाई होली है, नाचो गाओ होली है।
तो अच्छा है ना बच्चों? तो आगे तरफ चलते हैं, वो है हमारी अभ्यास। जैसे कि शब्दार्थ है, जैसे कि जानवर, आपका पेज नंबर 54 खोलिए। जानवर, जानवर का मतलब है एनिमल्स। पेड़, पेड़ मीन्स ट्री। गुलाल, गुलाल मीन्स ड्राई कलर। तोता, तोता मीन्स पैरोट। कोयल, कुक्कू। खरगोश, रैबिट। पीला, येलो। लोमड़ी मीन्स फॉक्स। तो आगे की तरफ आपकी अभ्यास कार्य है, पढ़ो, समझो और जोड़ कर लिखो। ये तो मैं सभी को आता है, मैं आपसे सभी से एक बोल कहती हूँ, आपको जो टेक्स्ट बुक में जितने सारे अभ्यास कार्य में आंसर्स लिखनी है वहाँ पे आप कंप्लीट करना है, टेक्स्ट बुक कंप्लीट रहना है आपका, ठीक है। एक एक मेन करके नहीं है, मैं एक्स्ट्रा आपको नहीं बोलूँगी ये फर्स्ट मेन करो सेकंड मेन करो करके। जहाँ जहाँ पर आपका एक्टिविटी बेस्ड रहेगा, जो अभ्यास कार्य रहेगा, जहाँ पर लिखने के लिए जगह देंगे टेक्स्ट बुक में, उन सब जगह पे आपको आंसर्स लिख के कंप्लीट करना ज़रूरी है। टेक्स्ट बुक को भी कंप्लीट करना ज़रूरी है, ठीक है। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो, यहाँ पर अक्षर के साथ में ओ की मात्रा दिए है, ओ की मात्रा को जोड़कर आपको एक शब्द बनानी है। जैसे कि फर्स्ट वन है गोल, क्या है? गोल, गोल मीन सर्कल। मोल, क्या है? मोल। बाद में है डोल, घोल, रोटी, मोटी, चोटी, खोटी। देख लिए ना बच्चों, यहाँ पे आपको क्या करना है, ओ की मात्रा मिलाना है, ओ की मात्रा को जोड़कर आपको लिखना है। तो आपका नेक्स्ट मेन है, ये तो मेन आपको सभी को आता है, बहुत आसान वाला मेन है ये। नए शब्द बनाओ, यहाँ पर दो अक्षर दिए हैं, उन अक्षरों को मिलाकर आपको क्या बनाना है, एक नए नए शब्द बनाना है। जैसे कि होली, रोली, ढोली, भोली, एक राइमिंग वर्ड्स है, मतलब जस्ट आप तुक अंत वाला शब्द करके जैसे कह सकते हो, राइमिंग वर्ड्स भी है ये। जैसे कि देखिए, घोड़ा, थोड़ा, खोड़ा, झोड़ा, ठीक है। ये आपको टेक्स्ट बुक में कंप्लीट करना है और इसका नोट्स भी मैं भेज दूंगी। ओ की जगह पर ओ की मात्रा लगाकर शब्द बनाओ। यहाँ पर वो शब्द दिए हैं, वो स्वर दिए हैं, उस स्वर की जगह पर आपको क्या करना है, मात्रा लगाना। जैसे कि त कुला ओ कुल ता, क्या बन गया वहां पे, त झमा ओ झमा था, क्या बन गया वहां पे, कुल क्या बन गया, थोथा, जैसे कि थ पर आपको क्या लगानी है? ओ की मात्रा लगानी है। वो स्वर है वहां पे, वो स्वर को छोड़कर आपको क्या करना है? ओ की मात्रा लगानी है। जैसे कि खोठा, बाद में क्या है बच्चों? र, ओ की मात्रा, रो, ह, न, रोहन। क पे ओ आ गया तो क जमा वो, क वो, को, बाद में क्या है? म, ल, कोमल। क्या बन गया वो? कोमल। उसी तरह ल जमा ओ जमा हा, तो क्या हो गया? लो हा, लोहा। प जमा ओ जमा हा, पोहा। ठीक है बच्चों, आपको ठीक से लिखना है बिना गलती के। ब जमा ओ जमा थ जमा ल, कुल क्या बन गया? बोतल। म जमा ओ जमा ह जमा न, कुल क्या बन गया? मोहन, एक लड़के का नाम है। तो आप बना सकते हो ना बच्चों इसको। इसके बाद का जो मेन है, देखिए बहुत अच्छा इंटरेस्टिंग मेन है। चित्रों के पहले अक्षर में ओ की मात्रा जोड़कर नए शब्द बनाओ। चित्र दिए हैं, जो चित्र की जो पहला अक्षर है उस अक्षर को आपको लेना है और उसमें ओ की मात्रा लगानी है और शब्द बनाने। जैसे कि फर्स्ट वन, वो क्या है? चित्र किस चीज का है? जग है, है ना, पानी का जग। तो ज अक्षर पे ओ की मात्रा मिलानी है। उसके बाद में चित्र किसका है? कबूतर। कबूतर में हमको किस अक्षर को लेना है? क अक्षर को। उसके बाद में है रस्सी, तो रस्सी में से र अक्षर को लेना है। तो जो क र, जो कर करके एक नया शब्द बन गया। तो बाद में क्या है? क, क पे ओ की मात्रा खो बन गया। क क्यों क? क्योंकि वो चित्र किसका चित्र है? कमल है। तो कमल हो तो हमें फर्स्ट लेटर क लेना है। उसके बाद में यज्ञ, यज्ञ में क्या करना है? य अक्षर को लेना है। बाद में कौन सा चित्र है वो? लट्टू, लट्टू या टॉप करके आप इंग्लिश में कहते हो। ल, तो को य ल, क्या शब्द बन गया? कोयल। समझ में आ रहा है ना किस तरह से करना है? बहुत अच्छा एक्टिविटी है। बाद में है वो कौन सा चित्र है? अदरक। अदरक मीन्स जिंजर। अदरक, अ, अ पे वो मिल गया तो क्या बन गया? वो, है ना। बाद में ख, खरगोश, है ना, तो ख, लड़की है वो, कौन है? लड़की। लड़की पे कौन सी मात्रा मिलानी है? ई की मात्रा मिलानी है। ओ ख ली, ओखली। देखिए कितना अच्छे से एक्टिविटी दिए है ना, ऐसे बहुत सुंदर से आपको आपका एक्टिविटी यही होगा। इन्हीं ऐसे और भी कुछ एग्जाम्पल्स आप लेके चित्रों के सहायता से आप ये एक्टिविटी को बना सकते हो।
नेक्स्ट है, चित्रों को देखो और ओ की मात्रा लगाकर शब्द पूरा करो। यहाँ पर आपको क्या करनी है, जगह पर ओ की मात्रा लगानी है। जगह पर उन्होंने दिए हैं, वहाँ पे रिक्त स्थान दिए हैं, काली जगह दिए है, उसी जगह पर आपको ओ की मात्रा लगानी है। जैसे कि जोकर, ज के बाद में ओ की मात्रा, जोकर। बाद में है म के बाद में ओ की मात्रा, क्या बन गया? म प्लस ओ की मात्रा, मो। बाद में कौन सा अक्षर है? र, मोर, मोर मीन्स पीकॉक। बाद में है तोता, त पे ओ की मात्रा, थो, तोता। खरगोश, देखिए ग पे ओ की मात्रा, खरगोश। ढोल, ढ पे ओ की मात्रा, ढोल। घ पे ओ की मात्रा, घोड़ा। तो अभी आपको पता चल गया ना। नेक्स्ट, ओ की मात्रा वाले टोकरी में रंग भरो। इधर आपको देखना है कछुआ, जोकर, लोमड़ी, नैया, शेर, खरगोश करके है। इनमें से ओ की मात्रा कहाँ है आपको ढूंढना है और आपको क्या करनी है, रंग भरनी है। तो यहाँ पे आपका नेक्स्ट और एक मेन है बच्चों, वो है समान तुक वाले शब्द लिखिए। समान तुक वाले शब्द मीन्स राइमिंग वर्ड्स, जैसे कि बोलो, पोलो, मोलो, वो सब राइमिंग वर्ड्स में आते हैं, एक ही जैसे प्रोनाउंस आता है, ठीक है। तो नेक्स्ट लास्ट एक्टिविटी है खेल खेल में पक्षियों को पहचानो और उनके नाम लिखो। इस चित्र में आपको क्या दिए हैं, अलग अलग पक्षियों का चित्र दिए हैं। इन पक्षियों को आपको पहचाननी है और उनके नाम लिखनी है। ये एक्टिविटी मैं नहीं कराऊंगी, आप खुद करना है। आपका क्लास वर्क्स में क्या करना है, कम से कम पांच पक्षियों का चित्र को आप अपने क्लास बॉक्स में चिपकाना ज़रूरी है और उसका नाम अंग्रेजी में साथ में हिंदी में लिखना है। जैसे कि मोर का चित्र, आपने मोर का चित्र को कटिंग पेस्ट कट करके, कहीं से भी कट करके या जो स्टिकर जो मिलता है उसको आप चिपका के क्लास बॉक्स में चिपका के वहाँ पे अंग्रेजी में भी नाम लिखना है और हिंदी में भी आपको उसका नाम लिखना है, ठीक है बच्चों। तो यहाँ पर जो चित्र है वो चित्र छोड़कर आप अन्य पक्षियों का, चिड़ियों का चित्र भी आप चिपका सकते हैं। तो बच्चों यहीं पर हमारा पाठ समाप्त होता है ओ की मात्रा वाला। इसके संबंधित कक्षा कार्य मैं आपको भेज दूंगी। आशा करती हूँ बच्चों आज की पढ़ाई आपको बहुत अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।